अस्सलाम वालेकुम। Aj hum एक कप दूध से बहुत ही टेस्टी गाजर के हलवे की रेसिपी शेयर करेंगे। और ये हलवे बहुत ही इजीली बन जाते हैं बिना किसी ताम झाम के। तो चलिए देख लेते हैं फटाफट से हमने कैसे बनाया है। तो ये एक किलो मैंने गाजर लिया है। गाजर को अच्छे से वॉश करके इसको कद्दूकस कर लिया है बड़े वाले साइज़ से। आप ग्रेटर के बारीक वाले साइज़ होते हैं उससे भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक बर्तन चढ़ा दिया है गैस पर। इसमें हम एक कप दूध ऐड करेंगे। दूध थोड़े से कम लग रहे थे तो मैंने आधा कप और ऐड कर दिया है। और एक कटोरी भरकर मैंने मिल्क पाउडर लिया है, उसको भी ऐड कर देंगे। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप एक से डेढ़ लीटर दूध ले सकते हैं, उसको सुखाकर आधा कर सकते हैं। और अगर आप कम टाइम में फटाफट से बनाना चाहते हैं तो मेरे तरीके से आप बना सकते हैं। तो मिल्क पाउडर को हम दूध में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये प्रोसेस हम स्लो फ्लेम पर ही करेंगे। ये बहुत जल्दी मिक्स हो जाते हैं। आप हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं कीजिएगा, नहीं तो ये बहुत जल्दी से थिक भी हो जाएंगे और अच्छे से मिक्स नहीं हो पाएंगे। तो मिल्क पाउडर को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें कटे हुए गाजर ऐड कर देंगे। जब भी आपको गाजर का हलवा खाने का मन हो तो आप इस तरीके से फटाफट से बनाकर खा सकते हैं और बहुत ही टेस्टी भी बनते हैं। तो गाजर को मैंने ऐड कर दिया है, अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी आप देख सकते हैं ये एकदम से सूखे सूखे लग रहे हैं, पर जब हम इसका ढक्कन लगाएंगे तो ये गाजर अपना पानी छोड़ देगा। तो इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसका ढक्कन लगाकर हम पका लेंगे। बीच बीच में हम इसका लिड हटाकर चेक करते रहेंगे ताकि नीचे से लगने ना पाए। तो ये आप देख सकते हैं गाजर ने अपना कितना पानी रिलीज़ कर दिया है। इसी के पानी से हमारे गाजर भी गल जाएंगे और इसे पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस आठ से दस मिनट का टाइम ही लगेगा। तो बस इस स्टेज पर हम ऐड कर देंगे शुगर, चीनी। चीनी को मैंने एक से डेढ़ कटोरी लिया है। आप मीठा अपने हिसाब से ले सकते हैं जितना आपको मीठा पसंद हो। तो चीनी भी मैंने ऐड कर दिया है। चीनी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चीनी भी अपना पानी रिलीज़ करेगा, जो थोड़े बहुत कसर बाकी हैं चीनी के पानी से भी पक जाएंगे। तो चीनी को भी मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देखें चीनी ने भी अपना पानी रिलीज़ कर दिया है। अब इसे फिर से कवर करके पका लेंगे ताकि गाजर अच्छे से गल जाएं। गाजर को बिल्कुल भी ऐसे नहीं छोड़ना है, चेक करते रहेंगे गाजर को ताकि नीचे से जले नहीं। गाजर को बार-बार ऐसे चलाते रहेंगे और जब भी चलाएंगे तो ढककर पका लिया करेंगे। इस तरह से प्रोसेस हम तब तक करेंगे जब तक कि इसका पानी सूख नहीं जाता है। तो ये देखें सारे पानी ड्राई हो चुके हैं, बस थोड़े से बचे हैं। अब इसकी हम अच्छे से भुनाई करेंगे दो से तीन मिनट तक, या फिर तब तक भुनाई करेंगे जब तक कि अच्छे से इसका पानी ड्राई नहीं हो जाता है। तो हलवे का सारा पानी ड्राई हो चुका है। इसको भूनते हुए तीन से चार मिनट तक हो चुके हैं। अब इसमें हम ऐड कर देंगे काजू बादाम थोड़े से कटे हुए।
ड्राई फ्रूट्स आप ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं, बिना ड्राई फ्रूट्स के भी बना सकते हैं। और मैंने दो से तीन टेबलस्पून के करीब घी ऐड कर दिया है। घी भी पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। घी से हलवे का टेस्ट ज़्यादा इन्हेंस होकर आता है, पर वो आपके ऊपर है, अगर आपको पसंद है तो ऐड कर सकते हैं, नहीं तो बिना घी के भी बना सकते हैं। वैसे आप बिना घी और ड्राई फ्रूट्स के भी बनाएंगे तो भी बहुत ही मज़े के बनते हैं। तो इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब ये हमारे सिंपल से गाजर के हलवे तैयार हो चुके हैं। मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अब हलवे को डिश आउट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात याद दिला दूं, अगर ये हमारे हलवे की रेसिपी थोड़ी बहुत अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और इस हलवे की रेसिपी को एक बार हमारे तरीके से ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही मज़े के बनते हैं। तो इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो दूध से भी बना सकते हैं। एक से डेढ़ लीटर दूध लें और उसको गाढ़ा कर लें, फिर इसी प्रोसेस से आप बना लें। तो गाजर के हलवे को मैंने डिश आउट कर लिया है। तो ये देखें कितने मज़े के हमारे हलवे लग रहे हैं। बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाला ये हलवा बनकर तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, हमारी ये रेसिपी थोड़ी बहुत अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और नए हो तो हमारे चैनल को भी SUBSCRIBE कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई ऐसी वीडियोज़ अपलोड करूँ वो आप तक जल्द से जल्द पहुँच सके। तो मैं चलती हूँ, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।